हेलो फ्रेंड्स मैसेल्फ विक्रम पठेल आजे आपड़े DME नी अंदर Unit 2 मां डिजाइन आप कपलिंग नी अंदर फ्लेंज कपलिंग नो एक्जांपल जो इस विगे कही रीते दाप्ये फ्लेंज कपलिंग नो एक्जांपल सॉल करी सको जो मिन्स के नी डिजाइन कई रीते हैं जन्रेट करी सकाई जहाएं तो यहां आपड़े एक एक्जांपल जहा है के डिजाइन हां कास्ट आयां प्रोटेक्टरी टाइप फ्लेंज कपलिंग ट्रांस्मीट 15 किलो वाट पी एंड 900 र्पीम फ्रॉम एलेक्ट्रिक मोटर तो अ कम्प्रेशर दा सर्विस फेक्टर में भी एज्यूम का मेक्जिमूम पावर के तो ट्रांस्मीट करी सगया है यहना माटे यह सर्विस फेक्टर दमने आप पेल हो जाएं तो फॉलोईंग पर्मिशेवल ट्रेशीज तो यहां सियर ट्रेशीज फॉर शार्प टाव सी टाव एस टाव बी एंड टाव के 40 मेका पासकल आप पेला चाहें क्राशिंग ट्रेशीज फॉर बॉल्ट एंड की सी बी एंड सी के 80 मेका पासकल आप पेला चाहें एंड सीयर ट्रेशीज फॉर कास्ट आयां टाव सी एट मेका पासकल तमने यहां आप पेला चाहें तो यहां तमारी रकम यहां तमने कीदे लेजा कास्ट आयं टाइप प्रोटेक्टिव टाइप प्लेंज कपलिंग नों यूज मतलब डिजाइन कर तो यहनू सोलुशन जे चाहें सोलुशन नी अंदर आपने जे पेला फर्स्टली जे गिवन डेटा आपेला चाहें ए लाईए तो आपने में तमने आगर कीदे लेज प्रमाने 15 किलो वाट तो 15 इंटू 10 देश्टू 3 वाट N इकल तो 900 RPM, सर्विस वेक्टर 1.35, ताउ A, ताउ B, ताउ K 40 MPa मिन्स 40 N per mm², C, B, N, C, K, ग्रसिंग ट्रेश्ट पर बोल्ट एंड, की 80 MPa, तो N per mm² माला किदे 80 N per mm², और C8 रेश्ट एंड, 8 MPa, तमने आप एला चें, मिन्स कि 8 N per mm², और साब डायमिटर माटें, और टेबल जहें आपने रिक्वाइड रहेज हैं, तो इन्हों सॉलूशन स्टार्ट करिएं, तो फर्स्ली आपने डिजाइन आफ हर्व, तो इमाँ आपने पावर आपे लोगाँ, तो पावर इक्वाल डू, यह एक्वेशन यहां दोए-दोए ठीक चें, नगर डायरेक्ली 2πN by 60 इंटू टॉर्क T, तो टॉर्क T इक्वाल डू, P इंटू 60, अपोन 2πN, तो पावर केटलो अथो आपड़े, अगर लग्यों, 15 इंटू, 10 इस टू 3, इंटू 60, 2 इंटू 3.14 इंटू N, 900 जहें, जो तमारे क्यलकुलीशन इजी गरू आए, तो यहां पावर नू, सोलुशन नहीं कराऊने न, पावर माज रेवा दिया आए, तो टॉर्क केटलों मुले जहें, 159 इंटू 3 नूटर्न इंटू, मीटर जहें, एने, मम मां कन्वर्ड करूओ है, तो 159 इंटू 30 इंटू 10 इस टू 3, नूटर्न इंटू म, आज यह तमने मुले जहें, ए नूटर्न इंटू मीटर मां मुले जहें, आ, मम नी इंदर, जी आपरे टॉर्क, कर, नेक्स, सर्विस फेक्टर आपने यह आपे लो जहें, तो मेक्जिमम टॉर्ड, ट्रांस्मीट बाए, ट्र्री मेक्जिमम, इस इक्वल टू 1.35 सर्विस फेक्टर यह आपे लो जहें, इन्टू टू, तो एक के टलो दज है, थर्टी तो टाव मैक्जिमम यह चाहिए दमारो यह सॉल्ल करिए लेग टू वन फाइव न्यूटर्न इंटू मीटर मल्स है टाव मैक्जिमम अन्यूटर्न इंटू एमेम मा कन्वर्ट करों यह 10 रिस्टू 3 न्यूटर्न इंटू मैक्जिमम टॉर्क माटे नी वाद थाई गे तो आपड़ों मैक्जिमम टॉर्क तो इना परतिया अपने साप्ट नो डायमेटर मोल्स है मैक्जिमम टॉर्क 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 टी इकोल टू पाय बॉन शिक्स्टी ताउ एस इन्टू दी क्यूब तो इंप्लाइज यां केटलो चाहा है मेक्जीमोम बसो पंदर इन्टू 10 रिस टू 3 न्यूटन पार इन्टू एमेम माला ही जू आपड़े पाय अपोन 60 टाउ एस तमने 40 आपेल हो जाए इन्टू डी क्यूब ना अनू सोलुशन करों बरोबर जाहा है इन्टू सोलुशन करों डी तो तमने शाप डायमीटर जे चे एक क्यूब इक्वल टू 27.4 इंटू 10 रिस टू 3 एमेम मेंस डी इक्वल टू तमने 30 1 एमेम मल्स है टेबल मां आपड़े जोवा जाही है तो 30 तू 35 चे तो आपड़े लोवर वेल्यू तो लाई ना सकी ले ना पच्छी नी नेक्स वेल्यू जे चे चे ए अप्रोक्स फ्रॉंग टेबल डी टेकन एज 35 एमेम में तम्हें शाप डायमेटर जे फाइंड करी ली तो ए किटलो लेवान होचा आपड़े 35 लेज जो उँँ इटला माटे तमने राउं फिगर लेवान होचा आपड़ा के जेनी मदधी तमारो केलकुलेशन इजी था तमारो केलकुलेटर लेज यूज करू पड़े मेक्जिममम तम्हें वस्तु लेज जबो पड़ मीनिममम लेवानी नहीं यहां तम्हें 31 आपड़े लोचा तो जी टेबल मा रेंज जे चे यह 32 35 नहीं आपड़े लीचा तो 30 कंसिडर ना करें क्यांकि आपड़े लोवर माटे केलकुलेशन करवान था है पड़े मेसा करवानी तो आपड़े इतला माटे है यहां D 35 mm लए लीचे आना राकी नहीं तम्हें क्यालकुलेशन कर सो तो पड़े मां कोई तम्हारो एक्जेम्पल रॉंग थसे है नई बरोगार तो आज साप डायमीटर आपड़े यहां राकी ले जाओ और नेक्स्ट आपड़े फाइंड करिये है यहां मों लखी दाओ चुब आपड़े यह फाइंड करिये है टॉर्क मेक्जीमुम अज किटलो अधों टू मेक्सिमुम टॉर्क टू वन फाइव इन्टो तन राज तू थ्री नूटन इन्टो अम्म और शाप डायमीटर थर्टी फाइव एम्म तेना परती बीजु आपने सुमल से आउटर डायमीटर आपड़े अब केबिटल डी टू डी तो सेवेंटी एमें मल से तमने अने लेंथ आप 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 केबिटल एल एक इडलू चे वन पॉइंट फाइव डी तो वन पॉइंट फाइव इंटू थर्टी फाइव गले केबिटल आउसे फिप्टी टू पॉइंट फाइव तो आपनी जे पेरामीटर अधा ये आपने फाइड करी ली जाएवे जे छे आपनी जे पेरामीटर फाइड करेला जे ये राइड छे के रॉम ये आपने चेक करी लेए कितला आवे छे के पर्मीशिव बल सी अट रिसीज कितला आपने मले चे हब माटे तो मैक्सिमूम टॉर्क ट्रांस्मीट इन फ्लेंज टी मैक्सिमूम इस इक्वल टू पाई उपोन सिक्स्टी इन्टू टाव सी इन्टू दी रिस्टू फोर स्मॉल दी रिस्टू फोर दिवैडेट बाई दी तो अनी अंदर वेल्यू भूट करिये ताव सी अपड़े फाइंड करिये कि कितलो आवे जाए तो टू वान फाई इन्टू 10 रिस्टू 3 अपोन पाई अपोन 60 इन्टू ब्रेकेड मार 70 रिस्टू 4 केपिटल दी स्मॉल दी 35 रिस्टू 4 दिवैडेट बाई 70 इन्टू टाव सी तो आने तमें सॉल करो तो टाव सी इक्वल टू आव वस्तू तमें सॉल करो ट्ले 6 3 1 4 7 7 दिवैडेट बाई 215 इंटू 10 रिस्टू 3 एकले दमने मुल से 3.4 नूटन पर अम्म स्क्वेर आनू सॉलुशन करो तमें इकले दमने आटलो आंसर आवजे 63.63 इंटू 147 दिवैडेट बाई 215 इंटू 10 रिस्टू 3 एकले दमने 3.4 नूटन पर अम्म स्क्वेर तो जे आपने या आपेलू जे ट्रेसीस एक इटला बेला चे ग्रेटर देन ए सूथ से लेज देन 8 नूटन पर अम्म स्क्वेर ताउ सी जे आपने या आपेलो जे एक्जम्बल नियंद तो इना करता जे आपने फाइंड करिया चे ओचो जे एकला माटे आपड़े जे पन प्यारामीटर फाइंड करेला चे आब द्या ए राइट चे मिन्स सेफ चल बरोवर नेक्स वाद करिया आपड़े की नी क्या होए डिजाइन फॉर की सेकेंड फाइंड करिया आपड़े डिजाइन आफ की तो की नी अंदर पन सेम आईया सिक्के सुच है टाउ के के सीयर ट्रेसिस करता है क्रसिंग ट्रेसिस डबल आपड़े लाजे मिन्स के स्क्वेर की चे तो शाप डायमिटर डी थर्टी फाइव एमेम हो है त्यारे टेबल मां आपड़े जू यह तो यहनी वीद जे चे 12 म मां पिली चे माटे यहनी थीकनेस पन 12 म मत था चे मिन्स क्या ना वाना करने हीर की इस कई चे स्क्वेर की चे तो यह टेबल उपर दिया पेरामिटर आपड़े फाइंड करे लिए तो यह चेक करिएं किनी डिजाइन सेब चेक हैं नहीं जे पन आपड़े पेरामिटर फाइंड करे लाजे तो मैक्जिमम टॉर्क प्रोड्यूसिन सीरिंग ट्रीसिस अपरे कंसिडर करिये जाएं तो लेंध इन्टु वीद इन्टु ताव के सीरिंग ट्रीसिस प्रोड्यूसिन की इन्टु दी बाई टु तो मैक्जिमम टु आन्टु टैन इस्टु त्री लेंध अग्की तो यह किटली चे स्मॉल आल इल्ट कोल टु केपिटल यहां यहां आपड़े ओल्रेडी आगड फाइंड करे लोच्छे बरुबर आपड़े यहनी डिजाइन जे रे लेक्चर मां किते लोग यहनी ड करी त्यारे आ वस्तु हूं कि देलो के लेंध आफ की इस इकोल टु लेंध आफ खब तो कितली चें फिप्टी टू पॉइंट फाइब ट्वेल शाप डायमेटर थर्टी फाइब बाइट टू इन्टु टाव के आपड़े फाइंड करी चें ते शॉल करी हैं टाव के अट ली वस्तु हूं तो यह आपणने मले चे तो ओंड्रेड एंड फिक्टीन बाइ इन्टु टैन रिस टू थी डिवाड़ेट बाइ एलेवन थाउजन ट्वेंटी फाइव यह चे तो आनो सोलीशन करशो तो नाइन्टीन पॉइंट फाइव नुटन पर एमेम स्क्वेर दमने मले चे तो आ जिये चे आपेला करता उचोच चे बरोबर चे एद अमने रकमा केटलो आपेलो चे 40 आपेलो चे ने एद प्रमाने क्रसिंग कंसिडर करिया आपए अमने याई विये for crossing T maximum length into thickness by 2 into Sigma CK तो length 52.5 यह 215 into 10 raise to 3 थीखने से सेम अच्छ है 12 sigma CK and sigma CK is equal to 215 into 10 raise to 3 divided by 5 55,100 55,500 त्वेल इंटू 5 तने यहने तमें 100 करों इतले तमारो आंसर हो से 39 mm square जे permissible traces आपिला चाहे ना करता ओच्छा छे less than the given data इतला माटे आपड़े कीना पन प्यारा मीटर जे पन फाइंड करें लाजे is save check next वात करें third design of flange तो flange नी first find करी जो thickness of flange tf ये किटली ताइज है 0.5d 0.5 into 35 या उसे हमारो 70.5 mm हाँ flange नी thickness नी बात था है अब बात करें maximum torque flange नी अंदर प्रोदूस ताइज है तो maximum torque in flange तो t maximum equal to pi d square by 2 into tau c into thickness tf pi d square तो आने आपरे simplify करी दिये tau c is equal to t maximum divided by pi d square by 2 into tf तो यहां यह value put करो t maximum 215 into 10 raise to 3 pi 3.14 into d c 72 into tf आपड़े अमनाद फाइंड करें 70.50 आनो solution करो इटले दमने मुल से 1.6 newton per mm square j permissible करता लेज़ देंचे अथवा q1 मा जे permissible traces आपड़े जयना करता लेज़ देंचे माटे आपड़े फ्लेंदा जे पन parameter define करेला जे ए save चे और लास्ट माँ बात करी आपड़े बोल्ट फोर जे चे डीजाइन फोर बोल्ट तो बोल्ट नो nominal diameter d1 बरो तो बोल्ट ना टेबल उपर थी साब diameter 35 हो है तो आपड़े नंबर बोल्ट केटला लेवाना चे है 3 तो nominal diameter of bolt माटे maximum torque produced in bolt T maximum equal to 5 by 4 d1 square into tau b into number of bolt into d1 by 2 d1 j चे चे ये किटलो आई चे पीच सर्कल diameter d1 equal to 3d पीच सर्कल diameter of bolt तो 3 into 35 105 mm तहीं आपड़े T be fine करवान होजा means T maximum divided by 5 by 4 d1 square into n into d1 by 2 तो 215 into 10 raise to 3 divided by आई आपड़े d1 फाइंड करवानों चे ना ओक्के इन्टू 40 टाव जी चे चे अपड़े find शूगरवान होजा है d1 square तो यह टाव होज है टाव भी थे किट लो जा है 40 mm 14 newton पर mm square number of bolt 3 यह एए d1 105 by 2 तो d1 square equal to solution कर सो इकले तमने मल से 215 into 10 raise to 3 divided by 4950 implies d1 equal to तमने मल से 40 square equal to 43.43 43 तो d1 equal to 6.6m हाँ bolt नोमिनल diameter तमारो find थे गयो तो अधर जे parameter चे outer diameter of d2 equal to flange 4 d1 1 140 mm अन्य protective होवाना कराने protective flange तो thickness of protective flange tp protective flange tp thickness tp is equal to 0.25 d tp तो ये तमारे आवाज है 8.75 mm तो जेटला पन parameter आपड़े जोता था ये ये bolt मारे करी लिदा ये ना पची जे रहे जदा था outer diameter of flange d2 पन find करी दिदो protective type flange ने आपड़े डिजाइन करी ये जे ये येनो circumference thickness tp find करी ये पड़े तो ये पन आपड़े find करी दिदी तो आ रिते दमे protective protective type flange example solve